आज मैं बहुत ही जाबा खुश है। आज मेरे मेंटॉर, मेरे गुरू जिन्होंने उंगली पगर करके मुझे चलना सिखाया, जो अपने वर्तमान जीवन में इतने सफल हैं कि उनके बारे में बात करूं तो आदा हंटा दोगली होता रहा जाओना। वो दिहार प्रसासिन से से थे, बात में प्रोणती लेकरके भार्तियों प्रशासि सेवा में गए और अब उन्होंने अपने जीवन की दूसरी पारी की सुरुवात की है और खुद के यूट्यूब चैनल पे आने का रेनांस्मेंट लिया है। आईए मैं उनसे आपको मिलवाता हूं, प्लीजू सर सर, आपने इतनी अच्छी सेवा से निकले हैं और आप जीवन की दूसरी पारी की सुरुवात यूट्यूब चैनल से करने जा रहे हैं। यूट्यूब को सेलेक्ट करने के पीछे कोई स्पेसिफिक कारण आप हमारे घर्सकों को बता सकते हैं। नमस्कार, बिलकुल आपने बहुत ही प्रासंगिक प्रशन पुछा है। जैसा कि आप जानते हैं कि लगवग तेतिस साल मैंने सरकारी सेवा में मुझारी और भारतिय प्रसासनिक सेवा में रहते हुए विविन जगहों पर और कैपेसिटी में हमने काम किया। जीवन में ब सब कुछ का है। मुझको लगता है कि जो मेरे पास अनुभव है और जो थोड़ा बहुत ज्यान मैंने अरजित किया। यह अपने साथ ले जाने का कोई मतलब नहीं है। मैं समाज को देना चाहता हूं। और मुझे लगता है कि इसके लिए यूटूब बाध्यम सबसे सटी है। उसका रिचाउट भी बहुत ज्यादा होता है। तो मैं genuinely अजय जी आपको बताओं कि I just want to help people around. अलग-अलग छेतर के जो लोग है चाहे वो कोई business करना चाहते हैं, entrepreneurs बनना चाहते हैं, कोई और चीज करना चाहते हैं, कोई spiritual ही कुछ रहना चाहते हैं, कि नहीं को और किस इसी भी से कोई student है, त्यारी करना चाहता है, तो अलग-अलग छेतर के लिए जो मेरे पास अनुभाव और ज्यान है, मैं लोगों के साथ सांधा करना चाहते हूँ, उनको genuinely help करना चाहते हैं, इसलिए मैंने YouTube channel को चुना है। फिने वाला है, तांक्यू, तांक्यू सो मच्चू